और अब बात अमेरिका की करते हैं, जहाँ बर्फीले तूफान ने बड़ी तबाही मचाई है। अब तक वहाँ करीब 60 लोगों की मौत हो चुकी है। सैकड़ों फ्लाइट्स रद्द की जा चुकी हैं, हजारों उड़ानें देरी से चल रही हैं और उतनी ही बड़ी संख्या में लोग एयरपोर्ट पर फंसे हैं। अमेरिका के कई शहरों में ये संकट बरपा है। सबसे प्रभावित बुफैलो शहर है, जहाँ एयरपोर्ट पर करीब 50 इंच मोटी बर्फ की परत जम चुकी है। न्यूयॉर्क के अन्य हिस्सों में हालात बेहद खराब हैं। कई जगहों पर गाड़ियाँ फंसी हैं, जहाँ रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। तो देखिए, ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। सबसे ज्यादा प्रभावित अमेरिका का जो शहर है वो है बुफैलो शहर और वहाँ से ये जो तस्वीरें आ रही हैं, चारों ओर बर्फ की मोटी चादर आपको नजर आएगी। सड़कें बर्फ से ढकी हुई हैं, गाड़ियों पर बर्फ जमी है और घरों के बाहर बर्फ की ये देखिए मोटी चादर। ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं बुफैलो शहर पर सफेद कहर और तूफानी कहर में कई लोगों की जान भी जा चुकी है। अमेरिका में मौसम का ये बर्फीला अटैक है, कई शहरों में ये संकट बरपा है और सबसे ज्यादा प्रभावित बुफैलो शहर है, जहाँ एयरपोर्ट पर करीब 50 इंच मोटी बर्फ की परत जम चुकी है। न्यूयॉर्क के भी कई हिस्सों में हालात बेहद खराब हैं। इस वक्त कई जगहों पर गाड़ियाँ फंसी हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन भी चल रहा है। तो जनजीवन पर खासा प्रभाव बर्फीले मौसम की वजह से पड़ता नजर आ रहा है। लोगों के सामने कई तरह की परेशानियाँ खड़ी हो गई हैं। आवाजाही में दिक्कतों का सामना लोगों को करना पड़ रहा है। बर्फीले तूफान ने बड़ी तबाही मचाई है। अब तक करीब 60 लोगों की मौत हो चुकी है। बर्फीले तूफान की वजह से सैकड़ों फ्लाइट्स रद्द की जा चुकी हैं, हजारों उड़ानें देरी से चल रही हैं। ये अलग-अलग तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। रनवे बना बर्फिस्तान, ये देखिए रनवे पर भी बर्फ ही बर्फ, सैकड़ों उड़ानें रद्द हो चुकी हैं। शहर शहर बर्फीली आफत से लोगों को दो चार होना पड़ रहा है। सड़कों पर संकट है। अब तक 60 लोगों की मौत हो चुकी है, लाखों जिंदगियाँ फंसी हुई हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन इन सब के बीच जारी है।